हेलो फ्रेंज वल्कम टो मैं चानल आज हम सिखेंगे एक बहुत ही सिंपल सा एम्डॉइडरी जो एक सिंपल ट्रिक से पुरा एम्डॉइडरी कर सकते हैं इसके लिए मेटरियल चाहिए होगा सिर्फ चार चीज़े एक तो आइंकर का धागा सुई फ्रेम और कट दाना मैं यह यह शुरू करते हैं मैंने यहाँ पर शेज ट्रांस लेया है त्री त्री डबल करके शेज दो इस अब हम स्टार्ट करते हैं आउट से आउट साइड से इनर साइड के तरफ पीछ में राह नीजाए ताकि स्टिक परफेक्ट आए अभी आप ज़ी देख रहे हैं मैंने करना है फिर बीज तक ले जाना है आप देख सकते हो में एक्जाक्ट वो ड्रॉइं किये गए लाइन के उपर से नेडल गुजार रही हो ताकि पुरा पेटल का शेप ठीक से आये अगेन आपको प्रोसेस वही रिपीट करना पड़ेगा इन तो तो एक यह प्रीट रिपा के जाए्न वो राइगए लिए ऐतना आसान तरीका है कि कोई भी कर सकता है जिसको एंड्रॉइट के यी बी पता नहीं होगा वो भी इसको कर सकता है और आपको यह ध्यान रखना है कि स्टिचेस जो आ रहे वो पास पास से आए तो बीच में गाप न रह जाए अगर दूर दूर आएंगे तो स्टिचेस अच्छे नहीं दिखेंगे परफेक नहीं आएगा आपको यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है आपको यह पेटल बहुत ही सुंदर बनेगा बहुत ही सिंप्ल सा एज़से ट्रिक है देखो यह कितना सुंदर बनता जा रहे हैं ऐसी ही करते जाना है इस डिजैन को बहुत सरी जगह यूज़ कर सकते हो स्पेशली कुर्ती की शूल्डर साइट और टेबल क्लोट्स सारी बॉर्डर्स छोटे बेबिस की फ्रॉक्स के उपर देखो ये कितना एजी तरीकी से होता जा रहा है इसी तरीकी से आगे कंटिन्यू करते जाना है कर देखो ये कितना एजी तरीकी से होता है कर देखो फर्स्ट पिटल कितना सुंदर बन गया खतम होने जा रहे है बहुत ही खूल सुरत बन है सेकेंड पिटल की इसी तरीकी से करते जाने है सकते कर दो झाल झाल यहां पर आप देख सकते हो दोनों पेटल्स खतम होने जाए अब हम जाएंगे कटदाने के तरफ कटदाने यह जो चीज है अगर आपको आरिवग पता है तो आरिवग में बहुत यूज होती है जीज अब हम इसको कुछ चार पांच पीसेस लेना है नेडल में आपको मैं यह अब जैसे देख रहे हो आप पेटल की बीच में रखकर स्टिच कर लेना है इसको आप डबल स्टिच कर लेना ताकि यह स्ट्रॉंग रहें यह हो गया एक बार और यह दूसरी बार और हाँ यह जो दोनों पेटल्स खतम होने के बाद फ्लावा का मिडिल पाट जो उसको मैं आसानी से साटन स्टिच कर लिया सिर्फ और उसके साइड्स पर बैक स्टिच कर लिया है सेन प्रोसेस आपको सेकेंड पेटल में भी रिपीट कर लेना है कर दो दो नहीं प्रोसे साइड्स पर लिया है अब हम जाएंगी लीफ्स की तरफ हमको वैसे ही प्रोसेश करना जैसे हमने पिटल्स में किया था बीच में से नीडल ऊपर निकाल लेना चाहिए उसको गाद फिर मिडल में मिडल लाइन में उसको नीचे से लेना चाहिए फिर अगें फ्रम राइट तो दे मेडल अगें फ्रम दे लेफ्ट तो दे मेडल सेम प्रोसेश रपीट करते जाना है अगें था ले सेमे प्रोसे बाइब लेफ्ट बाइबन आपना है का रहता है झाल झाल यहां पर धागो ओवरलाक होता है तो कभी कभी आपको हाथ से ठीक कर लेना है हाथ से ठीक करेंगे तो वो ठीक से अपनी प्रेस में रह जाएगा जैसे मैं यहां पर कर रहे हूं हाथ से एजस्ट करेंगे उसको झाल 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 हमारा फस्वी पूरा होने वना है अब यह पूरा हो गया, अब हम जाएंगे सेकंड लेट की तरफ, वह भी सेम एक्जाक्ट प्रोसेस है, इसको राइट से मिडिल, लेफ्ट से मिडिल लेके जाना है और आपको आगे एम्रोडरी करती जाना है अब अब बना है । । ॥ । ० । ॥ । अब हमारे दोनों लीट्स पूरे हो गए हैं अब हम चाहेंगे फिर से कटाने की तरफ इसको कुछ पीसेस आपको नीडल में लेना है चे साथ पीसेस और उसको एजिस्ट करके इसको स्टिच कर लेना है अब इसे सेकेंड लीफ के साथ अब स्टिच कर लेना है अब यह ज़रूब ध्यान रखे कि डबल स्टिच कर ले ताकि वो अपने जगह से हीले नहीं टाइट से रहे अब यह पूरा बन गया है आप देख सकते हो कितना खूपसुरत और सुंदर दिखते हैं और बहुती सिंपल तरीका है इसे करने के लिए प्लीज लाइक शेर एंड सबस्टाइब में चानल और प्लीज बेल लाइक उनको आउन रखना ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिवीशन आप तक पहुन सके थांक यू